तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज का ये वीडियो स्पेशली क्लास टेंथ वाले स्टूडेंट के लिए है। जी हाँ, कक्षा दसवीं के जितने भी विद्यार्थी हैं आप सभी लोग खुश हो जाइए, क्योंकि आज के इस वीडियो में टेंथ क्लास के non hindi का इम्पॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट होने वाला है। जी हाँ, जितने भी क्वेश्चन आंसर क्लास टेंथ के हिंदी के बुक से, जितने भी उर्दू वाले स्टूडेंट हैं उनके हिंदी को non hindi कहा जाता है ना, तो क्लास टेंथ के non hindi के बुक से जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन है ना, यानी कि क्वेश्चन आंसर, उसमें से इम्पॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन को चुनकर तैयार किया गया है। ये सारे V.V.I subjective question आज के इस वीडियो में सारा कंप्लीट होगा। बीच में आप लोगों को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को उर्दू का इम्पॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी, हालांकि और भी आप लोगों को कराना बाकी है, लेकिन सीरीज़ को बिल्कुल भी आप लोगों को मिस नहीं करना है। जितना भी वीडियो अपलोड हो रहा है एक भी वीडियो आप लोगों को मिस नहीं करना है, और जितना भी क्वेश्चन आंसर कराया जा रहा है एक भी क्वेश्चन आप लोगों को मिस नहीं करना है, ठीक है। तो आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप लोग बिल्कुल तैयार हो जाइए 2025 के बोर्ड एग्ज़ाम के लिए। तैयारी अभी से ही शुरू है। I hope आप लोग टेंथ क्लास के non hindi के ऑल चैप्टर को कंप्लीट कर लिए हो और उर्दू के भी ऑल चैप्टर को कंप्लीट कर लिए होंगे। अगर आप लोग कंप्लीट नहीं किए हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। आप लोग जो है ना प्लेलिस्ट के लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे प्रत्येक वीडियो आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। अब आप लोग कहेंगे कि हमें ढूंढने में दिक्कत हो रही है, तो मैं कहाँ बोल रही हूँ, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। आप लोग टाइटल पर क्लिक कीजिए। अभी आप लोग हमारा ये वीडियो देख रहे हैं ना, इसका टाइटल है, टाइटल पर क्लिक कीजिए और जैसे ही क्लिक करेंगे तो डिस्क्रिप्शन खुल जाएगा। स्क्रॉल करते हुए नीचे जाइए, आप लोग को मिल जाएगा क्लास टेंथ के non hindi के प्लेलिस्ट का लिंक। उस पर क्लिक करेंगे तो non hindi का ऑल वीडियो आप लोग को मिल जाएगा। जितना भी चैप्टर पढ़ाया गया है हर एक चैप्टर को जो है ना एक सेपरेट वीडियो में कंप्लीट किया गया है और एकदम डीपली पढ़ाया गया है। तो हर एक चैप्टर का वीडियो आप लोग को वहाँ पर non hindi का मिल जाएगा। और अगर आप लोग टेंथ क्लास के उर्दू के प्लेलिस्ट के लिंक पर क्लिक करते हैं तो फिर जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे तो उर्दू का प्रत्येक आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा। हर एक चैप्टर को एक सेपरेट वीडियो में कंप्लीट कराया गया है, तो वहाँ पर आप लोग उर्दू के हर एक चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो अभी भी है वक्त, और लगा दीजिए अपना पूरा दम, ठीक है, और पूरा चैप्टर आप लोग कंप्लीट कर लीजिए। और ये जितना भी क्वेश्चन आंसर कराया जा रहा है ये सारा क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कीजिए, ताकि आप लोग को क्वेश्चन का आंसर लिखने का तो अंदाज़ पता चले कि हाँ आंसर किस तरह से लिखा जाता है, और ये भी पता चले कि कौन-कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है यानी कि V.V.I है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। काफ़ी एनर्जेटिक आज का ये वीडियो होने वाला है। तो स्टार्टिंग में मैं कह रही हूँ कि वीडियो को लाइक कर दे, जितना ज़्यादा हो सके दोस्तों के पास शेयर कर दे, आप लोग के जितने भी छोटे बड़े भाई बहन हैं चाहो तो आप शेयर कर दे, हो सके तो व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दे, दबा कर शेयर करें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। So now without any further delay let's go to start.
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं। सबसे पहला सवाल है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में, इसी वजह से नंबरिंग आप लोगों को गड़बड़ दिखेगी, यानी कि कभी चार नंबर, कभी एक नंबर, कभी दो नंबर, कभी दस नंबर, इस तरह करके, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठाया गया है। तो सबसे पहला प्रश्न है कि गाँव के किसान सिरचन को क्या समझते थे। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, चैप्टर आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है और अगर आप लोग पढ़े हैं तो इस क्वेश्चन का आसानी से आप लोग आंसर लिख सकते हैं। गांव के किसान सिरचन को कामचोर, बेकार ही नहीं बल्कि बेगार आदमी समझते थे। धीरे धीरे काम करने वाला, नाप तौल कर काम करने वाला, मुफ्त में मजदूरी करने वाला समझते थे। अपने आलस्य के कारण वह काम पर तब पहुंचता था जब दूसरे मजदूर खेत पहुंचकर एक तिहाई काम कर चुके होते थे। इसी वजह से गांव के किसान जो है ना सिरचन को जो है कामचोर, बेकार, बेगार वगैरह समझते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, अगला सवाल है कि सिरचन को लोग चटोर क्यों समझते थे। तो देखिए जवाब में लिखा गया है, यानी कि उत्तर में लिखा गया है कि सिरचन पैसे से अधिक स्नेह को पसंद करता था। यानी कि सिरचन जो है ना पैसे से ज़्यादा वो मोहब्बत को समझता था, यानी कि स्नेह को पसंद करता था। लोग उसे माने, दिल से प्यार करे, ये वो चाहता था। उसे तरी बघारी हुई तरकारी, दही की कढ़ी, दूध आदि से बहुत दिलचस्पी थी। उसे घी के खखोरन के साथ चूड़ा बहुत पसंद था। जहाँ उसे खाने को अच्छी चीज़ें मिलती वहाँ वह दिल खोल कर काम करता था। जहाँ उसे खाने पीने में कोताही होती वहाँ अधूरा काम छोड़कर चला जाता। इसीलिए सिरचन को लोग चटोर समझते थे, क्योंकि सिरचन जो है ना वो अपने मजदूरी के बदले में पैसा नहीं लेता था। वो जो है ना खाने में अच्छा सामग्री होना चाहिए, तली बघारी हुई तरकारी, दही की कढ़ी, दूध और घी की खखोरन आदि, मतलब बढ़िया खाना होना चाहिए। ठीक है, यानी कि वो पैसों से अधिक स्नेह को पसंद करता था। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, ये तो हो गया दो क्वेश्चन। अगला सवाल है कि अस्त्र और शस्त्र के अंतर को स्पष्ट कीजिए। यानी कि प्रश्न में प्रश्न पूछा गया है कि अस्त्र और शस्त्र में क्या अंतर है, डिफ्रेंसिएशन को आपको बताना है। तो देखिए उत्तर लिखा गया है कि अस्त्र वह हथियार है जो हाथ में लेकर चलाया जाता है, जैसे कि तलवार, गदा, फलसा इत्यादि। यानी कि तलवार हाथ में लेकर चलाया जाता है, तो हाथ में जो हथियार लेकर चलाया जाता है उसे हम लोग कहते हैं अस्त्र। लेकिन वह हथियार जिसको फेंक कर चलाया जाता है, जैसे कि तीर, भाला, बम, बंदूक वगैरह, ये सब शस्त्र कहलाते हैं। तो ये हो गया अस्त्र और शस्त्र में डिफ्रेंसिएशन। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि वकील साहब सुखी क्यों नहीं है भाई, बताना है यहाँ पर आप लोगों को। तो देखिए उत्तर में लिखा गया है कि वकील साहब इसीलिए सुखी नहीं है क्योंकि उन्हें अपने आप की सुख सुविधा से संतुष्टि नहीं है। वे अपने पड़ोसी के वैभव की वृद्धा से वृद्धि से परेशान हैं। वे इस चिंता में भुने जा रहे हैं कि बीमा एजेंट की मोटर, उसकी मासिक आय और उसकी तड़क भड़क भी उन्हीं की हुई होती तो वे अपने आप को सुखी महसूस करते। इसी अभाव पूर्ति की चिंता के कारण वकील साहब सुखी नहीं हैं। ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से चैप्टर से ये क्वेश्चन पूछा गया और बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारा का सारा तो V.V.I है, यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि वकील साहब सुखी क्यों नहीं है। याद रखिएगा, वकील साहब के पास जो उनका सामान मौजूद है ना, उससे वो खुश नहीं है, उससे संतुष्ट नहीं है। उनके पड़ोसी के पास जो बीमा एजेंट की मोटर है, मासिक उनका आय यानी कि मंथली इनकम, तड़क भड़क जो भी उसके पास है, उससे वो असंतुष्ट है, यानी कि वो चाहते हैं कि उसका जो, उसके पास जो भी, जो कुछ है वो इनका हो जाए, ठीक है। इसी चिंता में वो डूबे हुए हैं और इसी वजह से वो दुखी हैं, सुखी नहीं हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि ईर्ष्या को अनोखा वरदान क्यों कहा गया है? तो उत्तर में लिखा गया है कि ईर्ष्या को अनोखा वरदान इसलिए कहा गया है क्योंकि जिस मनुष्य के हृदय में ईर्ष्या का विकास हो जाता है वह उन चीज़ों से आनंद नहीं उठाता जो उसके पास मौजूद है, बल्कि उन वस्तुओं से दुख उठाता है जो दूसरों के पास है। यही अभाव उसके दिल पर दंश मारने लगता है और फलतः अपनी उन्नति के लिए उद्यम छोड़कर वह दूसरों को हानि पहुंचाना अपना कर्तव्य मान लेता है और वह भगवान द्वारा प्राप्त सुख के आनंद से वंचित हो जाता है। इसी वजह से ईर्ष्या को अनोखा वरदान कहा गया है, जो कि हर इंसान में ईर्ष्या है, लेकिन वो ईर्ष्या जो होती है ना, पॉजिटिव ईर्ष्या होनी चाहिए। यहाँ पर जो, जो लोग निगेटिव अपने अंदर निगेटिविटी भर लेते हैं, ईर्ष्या को गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं, तो वो दूसरे के खून करने पर भी जो है ना, दूसरे के खून करने को भी गलत नहीं समझते हैं। दूसरे का खून भी कर देंगे, मर्डर कर देंगे तो उन्हें वो गलत नहीं लगता है, क्योंकि वो चाहते हैं कि दूसरा कोई उन्नति करना है, वो सारा उन्नति हमारे पास, यानी कि वो सब कुछ हमारे पास मौजूद होता। अगला प्रश्न है कि ईर्ष्या की बेटी किसे और क्यों कहा गया है? तो ईर्ष्या की बेटी निंदा को कहा गया है। जिसके पास ईर्ष्या होती है वही दूसरों की निंदा करता है। ईर्ष्यालु व्यक्ति सोचता है कि अमुक व्यक्ति यदि आम लोगों की नज़र से गिर जाए तो उसका स्थान हमें प्राप्त हो जाएगा, लेकिन वह भूल जाता है कि दूसरों को गिराने की कोशिश में उसका अपना ही पतन होता है। उसके भीतर के सद्गुणों का ह्रास होने लगता है, फलतः निंदा करने वाले लोग औरों की नज़र से गिर जाते हैं। तो ईर्ष्या की बेटी किसको कहा गया है? निंदा को कहते हैं। यानी कि जो ईर्ष्यालु व्यक्ति होता है, जिसके पास ईर्ष्या होती है, वो दूसरों की निंदा करता है। It means दूसरों की बुराई करता है, कान भरता है, फुसफुसाता है, ठीक है। और इसलिए करता है, निंदा इसलिए करता है, दूसरों की बुराई इसलिए करता है ताकि जिसके बारे में वो बुराई कर रहा है उसको समाज की नज़रों में गिरा सके। लेकिन वो भूल जाता है कि दूसरों की गिराने की कोशिश में वो अपने आप को ही छोटा साबित कर रहा है। उसके भीतर के सद्गुणों का ह्रास होने लगता है, उसके अंदर जो गुण हैं वो धीरे-धीरे ख़त्म होने लगते हैं और निंदा करने वाले लोग औरों की नज़र से लास्ट में गिर जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि विक्रमशिला कहाँ अवस्थित है?
जवाब में लिखा गया है कि विक्रमशिला भागलपुर जिला जो प्राचीन अंग महाजनपद नाम से लोकप्रिय था कि कहलगांव थाना अंतर्गत पतरघट्टा के एक छोटे से गांव अतिंचक अंतीचक में है। इसकी स्थापना आठवीं सदी के मध्य में पालवंशी राजा धर्मपाल के संरक्षण में हुई थी, ये याद रखिएगा। किस गांव में? तो गांव अंतीचक याद रखना है। और कौन सा थाना? तो कहलगांव थाना। अगला प्रश्न है कि विक्रमशिला के पाठ्यक्रम में क्या-क्या शामिल था? तो उत्तर देखिए लिखा गया है कि यहाँ के पाठ्यक्रम में तंत्र विधा के अलावा व्याकरण, न्याय, सृष्टि विज्ञान, शब्द विधा, शल्य विधा, शिल्प विधा, चिकित्सा विधा, सांख्य, वैशेषिक, आध्यात्म विधा, विज्ञान और चमत्कार भी शामिल थे। तो ये सारे पाठ्यक्रम थे, ये सारे सब्जेक्ट थे जो कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय में पढ़ाए जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न कि संजू को डायरी लिखने की प्रेरणा किससे मिली? तो देखिए आंसर में लिखा गया है कि संजू को डायरी लिखने की प्रेरणा गांधी साहित्य में संकलित बापू के सत्य के प्रयोग से मिली। बापू ने इन प्रयोगों को अपनी डायरी में लिखा था। माता पिता एवं दीदी ने भी डायरी लिखने के लिए उसे उत्साहित किया और इस तरह से संजू को डायरी लिखने की प्रेरणा मिली। और ख़ास तौर से बापू का जो लिखा हुआ डायरी है सत्य के प्रयोग, उससे मिली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कि खेमा कसारा के होटल पर काम क्यों करता था? बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। देखिए आंसर में लिखा गया है कि खेमा कसारा के होटल पर काम इसलिए करता था क्योंकि उसके पिता ने अपने गरीबी के कारण अपने बेटे खेमा को बेच दिया था। खेमा अपने भाइयों में सबसे छोटा था जो आठ नौ वर्ष की आयु में रोजगार की पहली पायदान पर चढ़ गया। तात्पर्य कि गरीबी के कारण खेमा कसारा के होटल में काम करता था। ये उसकी मजबूरी थी कि उसके पिता ने अपने बेटे को बेच दिया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि खेमा द्वारा चप्पल की मांग करने पर कसारा ने क्या जवाब दिया? यानी कि खेमा ने चप्पल मांगा अपने मालिक से, जो होटल का मालिक था कसारा, उससे चप्पल की मांग की कि मेरे पैर जल जाते हैं, मेरे लिए चप्पल खरीद दीजिए। तो उस वक्त जो है ना कसारा ने क्या जवाब दिया ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए लिखा गया है कि खेमा द्वारा चप्पल की मांग करने पर कसारा ने जवाब दिया कि अपना काम करो, नहीं तो चप्पल सिर पर लगेगी। खाने के दौर खाने को दाने नहीं थे, इसीलिए तुम्हारे पिता ने तुम्हें मेरे हाथों बेच दिया। अब तुम्हारे पैर जलते हैं इसलिए चप्पल चाहिए, अर्थात तुम्हें चप्पल नहीं मिलेगी। यानी कि खेमा का जो मालिक रहता है कसारा, वो खेमा को डांट देता है, कहता है, क्या कहता है कि अपना काम करो नहीं तो चप्पल सिर पर लगेगी, चप्पल नहीं मिलेंगे तुम्हें, खाने को दाने नहीं थे इसी वजह से तुम्हारे पिता ने तुम्हें मेरे हाथों बेच दिया, अब तुम्हारे पैर जल रहे हैं, इतना नौटंकी कर रहे हो, चलो जाओ यहाँ से, चप्पल नहीं मिलेगी। इस तरह डांट कर भेज देता है कसारा।
आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि लेखक को बीमार पड़ने की इच्छा क्यों हुई? ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ध्यान में रखिएगा और हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ कर याद करना है और कॉपी में लिखना है, ठीक है। ये सारे V.V.I question है और इस बात पर लाइक तो बनता है, फटाफट आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को वीडियोस को शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास अभी तक शेयर नहीं किए शेयर कर दें। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और लाइक तो करना आप लोगों को भूलना ही नहीं है, ये तो मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बोल दी थी। चलिए, लेखक को बीमार पड़ने की इच्छा क्यों हुई ये आप लोगों को बताना है। तो लेखक को बीमार पड़ने की इच्छा इसलिए हुई कि स्वादिष्ट बिस्कुट खाने को मिलेंगे, पत्नी सिर में तेल डालकर सेवा करेगी तथा मिलने के लिए आने वालों का तांता लगा रहेगा, इसीलिए उन्होंने एक दिन कुछ ज़्यादा जलपान कर लिया। यानी कि लेखक को बीमार पड़ने की इच्छा इसलिए हुई क्योंकि लेखक चाहते थे कि जब मैं बीमार पड़ूँ तो मुझको स्वादिष्ट खाने मिलेंगे, बिस्कुट मिलेंगे, समय समय पर मुझको चाय मिलेगी, पत्नी सिर में तेल लगाएगी और लोगों लोग जो है ना वो मेरे पास मिलने के लिए आएंगे, मेरे हाल चाल पूछेंगे, तो ये बहुत अच्छा लगेगा। इसी वजह से लेखक जो है ना एक दिन बहुत ज़्यादा खा लेते हैं और वो बीमार पड़ जाते हैं और ऐसे बीमार होते हैं कि उनका इलाज कहीं नहीं हो पाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि आपको यदि अल्लाह ईश्वर यानी कि अल्लाह या ईश्वर से कुछ मांगने की ज़रूरत हो तो आप क्या मांगेंगे? अपने हिसाब से बताना है, लेकिन फ़िलहाल देखिए यहाँ पर आंसर में क्या लिखा गया है कि यदि मुझे अल्लाह या फिर ईश्वर से कुछ मांगने की ज़रूरत होगी तो मैं ईश्वर से एक सच्चा मानव बनने की अभिलाषा प्रकट करूंगा, क्योंकि सच्चा मानव ईमानदार, सत्यवादी, कर्मठ, आचारवान, स्नेही, त्यागी, परोपकारी, देशप्रेमी, स्वाभिमानी तथा दूसरों के सुख दुख में हाथ बटाने वाला होता है। किंतु जिसने किंतु जिसमें यह गुण नहीं होते वे स्वार्थी, ईर्ष्यालु, कुमार्गी, अभिमानी, झूठा आदि होते हैं। इसलिए मैं एक सच्चा मानव बनाने की प्रार्थना ईश्वर से करूंगा ताकि जीवन धारण का उद्देश्य सफल हो जाए। तो ये हो गया आंसर। तो फाइनली आप लोग देख सकते हैं ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अब आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए कि क्लास टेंथ के non hindi का आज के इस वीडियो में जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई, ये सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आया कि नहीं। और ये भी कमेंट बॉक्स में आप लोगों को लिखकर बताना है कि इस वीडियो का पार्ट टू आना चाहिए कि नहीं। इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को और V.V.I subjective question कराऊंगी, तो आप लोग एक्साइटेड है कि नहीं कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। और आज का ये वीडियो समझ में आया, अच्छा लगा है तो फटाफट लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।